हम लोग srimad bhagavatam के तीसरे स्कंद के 9वें अध्याय के 13वें श्लोक को पढ़ें। लिंक बहुत सिंपल है। देखिए, आपने निष्कामता की इतनी महिमा सुनी। नाति प्रसीदति तथोपचितोपचारैर आराधितः सुरगणैर्हृदि बद्ध कामै यत् सर्वभूत दयया सदलभ्य एको नाना जनेषु अवहितः सुहृदंतरात्मा। ना अति प्रसीदति, भगवान बहुत अधिक प्रसन्न नहीं होते हैं। तथा उपचित उपचारैर आराधितः, अच्छे अच्छे उपचारों के द्वारा आराधित होकर के भी और अच्छे लोगों के द्वारा अर्थात देवता जैसे लोगों के द्वारा भी, बहुत सुंदर सेवा के द्वारा भी भगवान अति प्रसन्न नहीं होते हैं यदि हृदयबद्ध काम है, उनके हृदय में कामना, उनका हृदय कामनाओं से बद्ध हो जाता है, तब कैसे प्रसन्न होते हैं बहुत अधिक? तो कहते हैं यत सर्वभूत दया, जिस प्रकार से सभी जीवों पर दया करने से होते हैं। तो सब लोग करते क्यों नहीं? तो कहते हैं असद्ध लभ्य, जो लोग असद हैं, जो अभक्त हैं, उनके लिए सभी जीवों पर दया करना संभव नहीं है। भगवान कैसे हैं? तो कहते हैं एकः, अकेले ही भगवान नाना जनेषु, नाना प्रकार के प्राणियों में अवहित अर्थात सावधानी से प्रविष्ट हैं। दोनों अर्थ हैं अवहित का। वह सबके सुहृद हैं और सबके अंतरात्मा हैं। तो अब आप बताइए कि इससे क्या सीखा आपने? माइक पे बताइए, आप क्या सीखा? भगवान की उपासना कैसे करनी चाहिए? माइक पे बताइए।
सभी जीवों पे दया दिखा के, सभी जीवों को भक्ति की प्रति उन्मुख करते हुए,
ओके, ये भी तरीका है, ये भी अच्छी बात है। और एक और चीज़ है कि भगवान, दो बातें सीख रहे हैं यहाँ पे। एक तो सभी जीवों पर दया करने से भगवान बहुत प्रसन्न होते हैं, और दूसरा पहली लाइन में क्या सीख रहे हैं? पूजा कर रहे हैं लेकिन कामना से युक्त होकर के कर रहे हैं तो उतना प्रसन्न नहीं होते हैं। तो क्या सीखा हमने?
निष्काम भक्ति।
Very good. तो निष्काम भावना से भक्ति करना चाहिए। चलिए अब मान लीजिए कोई भक्ति नहीं भी कर पा रहा सीधी, लेकिन और भी कुछ पूजा आदि कर रहा है, तो वहां भी जब निष्काम भावना से करेगा तो भगवान बहुत प्रसन्न होंगे, क्योंकि भगवान बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं निष्काम भावना से। अतः लिंक समझ में आ गया। इसलिए व्यक्ति को जितने भी धर्म कर्म संपादित कर रहा है उसको, इसमें लिखा ना विविध कर्म, तो जितने भी कर्म हैं मनुष्यों को अतः, अतः दिख गया आपको पुंसाम अतः, तो अतः से लिंक पकड़िए। अतः का मतलब है क्योंकि भगवान निष्काम भावना से बहुत प्रसन्न होते हैं, कामना से युक्त भजन से उतना प्रसन्न नहीं होते हैं। इसलिए भाई भक्ति भी ना कर पा रहे हो, सीधी भक्ति नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन और भी कोई यज्ञ दान तपस्या आदि कर रहे हो, तो वह भी भगवान को निष्काम भावना से समर्पित करते हुए चलना चाहिए। और ऐसा भावना से व्यक्ति करता है तो वह जो अर्पित धर्म है वह इसका नाश कभी नहीं होता है। समझे आप? अक्षय तृतीया कैसे मनाएं?
तो अक्षय तृतीया मनाने का मतलब यह है, अक्षय तृतीया का मतलब होता है कि जो भी व्यक्ति पुण्य कर रहा है वो अक्षय है। तो अक्षय पुण्य कैसे होगा? निष्काम भावना से उस धर्म को, उस कर्म को, इस यज्ञ को, उस दान को, तपस्या आदि को संपादित करना चाहिए। इस तरह से होगा। निष्काम भक्ति तो चलिए हाईएस्ट लेवल है, लेकिन सभी लोग हर समय भक्ति नहीं कर सकते हैं और सभी लोग भक्ति नहीं भी कर पाते हैं। तो दान करते तो दान भी करे तो भगवान को अर्पण करे, निष्काम भावना से करे, तो वह अक्षय हो जाएगा। अन्यथा काम में भावना से, मतलब कि मुझे पुत्र हो जाए, मुझे धन मिल जाए, इस भावना से जो व्यक्ति करेगा तो धन की प्राप्ति करा कि वह फल, वह जो कर्म है वह समाप्त हो जाएगा। समझे नहीं समझे? हम गए दुकान पे और पेमेंट किया और सामान दिया, वहीं रिश्ता खत्म। लेकिन भगवान से इस प्रकार का बिजनेस कर रहा है या फिर जैसे और कुछ कर्म भी कर रहा है, मान लो कोई तपस्या कर रहा है, तो उसके बदले में अगर कोई भौतिक फल नहीं मांग रहा है तो अब उसको असीमित फल मिलेगा। ये हम लोगों ने निष्काम कर्मयोग में भी सुना है, नेहा भी कर्मनाशस्त इत्यादि। अगर निष्काम भावना से कर्म किया जा रहा है तो उसमें कुछ गलती भी होती है और तो भी उसको कोई नुकसान नहीं होता है, और जितना भी किया जाता है वह अक्षय रहता है। तो इंटेंशन का बहुत बड़ा गेम है, बहुत बड़ा गेम है। आप कहेंगे कि Hare Krishna मंत्र में भी ऐसा होता है? देखिए वस्तुतः Hare Krishna मंत्र में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि आप भक्ति चाहे सकाम भावना से कीजिए चाहे निष्काम भावना से कीजिए, भक्ति का फल अक्षय ही होता है। लेकिन ज़्यादा प्रसन्न भगवान निष्काम भावना से होते हैं। लेकिन अब प्रश्न हो जाएगा कि भाई जब सकाम भावना तो क्या करे? तो सकाम भावना से भी भक्ति ही करे, अच्छी बात है। लेकिन हमेशा व्यक्ति भक्ति नहीं कर रहा होता है, तो वो क्योंकि भगवान निष्काम भावना से प्रसन्न होते हैं, तो जो आप अन्य कर्म कर रहे हो वह भी निष्काम भावना से करोगे तो अक्षय फल मिलेगा। अब व्यक्ति को सोचना चाहिए अच्छा अक्षय फल मिलेगा तो मैं हमेशा के लिए स्वर्ग में रहूंगा ना। स्वर्ग की प्राप्ति बहुत थोड़ा फल है। किसी भी प्रकार का धर्म संपादन कर रहा है उसका हृदय शुद्ध होना चाहिए, ये उसका महान फल है। Make sense? तो ऐसी बातें यहाँ पे लिंक उम्मीद है कि समझ पाएंगे। लिंक ये है, क्योंकि भगवान निष्काम भावना से प्रसन्न होते हैं, इसलिए व्यक्ति जो कोई भी धर्म कर्म संपादित कर रहा है उसके द्वारा उसको व्यक्ति को निष्काम भावना से करना चाहिए। इससे उसका फल कभी नहीं मरता। क्षीणे पुण्य मरते लोकम विशंति नहीं होता, स्वर्ग आदि प्राप्त करके वह नीचे नहीं गिरता। क्लियर? उसका पुण्य बढ़ता ही जाता है, उसका जो फल है वो बढ़ता ही जाता है, कभी नहीं मरता। शब्द है म्रियते, म्रियते, म्रियते ना, ना म्रियते।
बड़ा जबरदस्त है, क्योंकि देखिए हम लोग अभी क्या कर रहे हैं, भगवान का, भगवान कृष्ण बलराम गौर निताई राधेश्याम का अद्भुत मतलब कृपा है कि हम लोग जप कर रहे हैं, हम लोग भगवान का प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं, हम लोग srimad bhagavatam सुन रहे हैं, and for the sole purpose कि हमारी भक्ति बढ़ जाए। क्या भगवान ने सुंदर बुद्धि दी है। अब इसका कितना बड़ा लाभ होगा उसकी तो हम लोग कल्पना भी नहीं कर सकते। तो मेरे पीछे वाले श्लोक को बोलिए। पुंसामतो विविध कर्मभिरध्वराद्यैर्दानेन चोग्र तपसा परिचर्यया च।
पुंसामतो विविध कर्मभिरध्वराद्यैर्दानेन चोग्रतपसा परिचर्यया च।
आराधनं भगवतस्तव सत्क्रियार्थो धर्मोर्पितः कर्हिचित् म्रियते न यत्र।
आराधनं भगवतस्तव सत्क्रियार्थो धर्मोऽर्पितः कर्हिचित् म्रियते न यत्र।
पुंसामतो विविध कर्मभिरध्वराद्यैर्दानेन चोग्र तपसा परिचर्यया च।
पुंसामतो विविध कर्मभिरध्वराध्यैर्दानेन चोग्रतपसा परिचर्यया च।
आराधनं भगवतस्तव सत्क्रियार्थो धर्मोर्पितः कर्हिचित् म्रियते न यत्र।
आराधनं भगवतस्तव सत्क्रियार्थो धर्मोऽर्पितः कर्हिचित् म्रियते न यत्र।
पुंसामतो विविध कर्मभिरध्वराद्यैर्दानेन चोग्र तपसा परिचर्यया च।
पुंसामतो विविध कर्मभिराध्वराद्यैर्दानेन चोग्रतपसा परिचर्यया च।
आराधनं भगवतस्तव सत्क्रियार्थो धर्मोर्पितः कर्हिचिद् म्रियते न यत्र।
आराधनं भगवतस्तव सत्क्रियार्थो धर्मोऽर्पितः कर्हिचित् म्रियते न यत्र।
पुंसामतो विविध कर्मभिरध्वराद्यैर्दानेन चोग्र तपसा परिचर्यया च।
पुंसामतो विविध कर्मभिराध्वराद्यैर्दानेन चोग्रतपसा परिचर्यया च।
आराधनं भगवतस्तव सत्क्रियार्थो धर्मोर्पितः कर्हिचिद् म्रियते न यत्र।
आराधनं भगवतस्तव सत्क्रियार्थो धर्मोऽर्पितः कर्हिचित् म्रियते न यत्र।
बोलिए।
पुंसामतो विविध कर्मभिराध्वराथेर्दानेन चोग्रतपसा परिचर्यया च।
पुंसामतो विविध कर्मभिरध्वराद्यैर्दानेन चोग्रतपसा परिचर्यया च।
आराधनं भगवतस्तव सत्क्रियार्थो धर्मोऽर्पितः कर्हिचित् म्रियते न यत्र।
आराधनं भगवतस्तव सत्क्रियार्थो धर्मोर्पितः कर्हिचित् म्रियते न यत्र। किंतु वैदिक अनुष्ठान, दान, कठोर तपस्या तथा दिव्य सेवा जैसे पुण्य कार्य भी जो लोगों द्वारा सकाम फलों को आपको अर्पित करके आपकी पूजा करने तथा आपको तुष्ट करने के उद्देश्य से किए जाते हैं, लाभप्रद होते हैं। अब समझ रहे होंगे आप, सभी जीवों पे दया करने से भगवान बहुत प्रसन्न होते हैं। लेकिन अब अगर कोई ऐसा कार्य नहीं भी कर पा रहा है, लेकिन जो अन्य अनुष्ठान है, दान है, तपस्या है, वह करने में उसकी रुचि है, तो वह उसके फल को ना मांगे, उसके फल के प्रति आसक्त ना हो कि मुझे इसका कुछ भौतिक फल चाहिए, अभी तो इस तपस्या से भगवान संतुष्ट हों, तो वह भी उसके लिए लाभप्रद होते हैं। भगवान को अर्पण करना चाहिए। यद करोषि यद अश्नासि यद जुहोसि ददासि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व दर्पणम। धर्म के ऐसे कार्य व्यर्थ नहीं जाते हैं। अतः जैसे देखिए, थोड़ा समझने का प्रयास करिए, जगत में लोग नौकरी करते हैं, बिजनेस करते हैं, धन आता है और पत्नी को वह पैसा देते हैं, पत्नी घर चलाए, कुछ करे, एक तरह से समर्पण हुआ कि नहीं हुआ? मतलब नॉर्मल है, तो बड़ी नई बात नहीं कह रहा हूँ। तो व्यक्ति भगवान को समर्पित कैसे करे? इस कार्य से, इस दान से भगवान प्रसन्न हो। गाय को मैंने कुछ भोजन कराया, भगवान प्रसन्न हो। समझ में आ रहा ना बात? किसी गरीब की सहायता करी, भगवान प्रसन्न हो। इसको थोड़ा सा कम कर दीजिए, या तो बहुत ठंडा हो रहा है, या फिर फैन बंद कर दीजिए, जो भी इसका टेम्परेचर बढ़ा दीजिए। भक्ति ना भी कर पाए कोई व्यक्ति सीधे सीधे, 21 पे कौन कर दिया? ओके ठीक है। सीधे सीधे हर कोई व्यक्ति भक्ति नहीं कर सकता है, लेकिन दान कर रहा है और वह दान भगवान को समर्पित करते हुए चल रहा है कि इससे भगवान प्रसन्न हो, मुझे इसके बदले में कुछ स्वर्ग आदि नहीं चाहिए, तो वह भी क्रिया व्यर्थ नहीं जाती है। भगवान को दे रहा है इस प्रकार से, तो भगवान के प्रति प्रीति बढ़ रही है।
कोई व्यक्ति किसी को कुछ दे रहा है और उसके बदले में कुछ नहीं चाह रहा है तो ये प्रीति का लक्षण नहीं है। I think it's very simple to understand this. तो आप देखेंगे कि सभी का चित्त ऐसा नहीं होता कि वह Hare Krishna मंत्र को कुछ समझें। सभी का चित्त इतना शुद्ध नहीं होता है कि वह Hare Krishna मंत्र को कुछ समझें, कहीं इसमें क्या है। तो कुछ बड़े बड़े यज्ञ करो, कुछ बड़ा दान करो, उसको बात मानते। तो ठीक है, तुम वो कर रहे हो, बड़ी अच्छी बात है, तो वह करो, लेकिन तुम भगवान को समर्पित करते हुए चलो। ये बात यहाँ पे कही जा रही है। अतः इन कारणों से, इसलिए इन कारणों से, किन कारणों से? क्योंकि भगवान भौतिक लाभ किसे युक्त पूजा से बहुत अधिक प्रसन्न नहीं होते या वैसे प्रसन्न नहीं होते जैसे कि सभी जीवों पर दया करने से, इसलिए पुंसाम जीव के, मनुष्य के अध्वराद्यय यज्ञ आदि कर्म, वैदिक यज्ञ जो कर्म है, बहुत सारे कर्म होते हैं वेद में, विविध कर्म भी तथा फल की इच्छा से किए गए नाना प्रकार के कर्म, दानेन अर्थात दान, उग्र तपसा कठोर तपस्या से, परिचर्या यानी सेवा द्वारा, च भगवता यदि आप भगवान की, यदि आप भगवान की मतलब आप की, आप भगवान की, यदि वे इन सारे बेसिकली इन सारे कार्यों से वे आपकी आराधना करते हैं, ये कह रहे हैं कि हे भगवान इससे आप प्रसन्न हो जाएं। सत्क्रिया अर्थ हो तो वही कर्म समूह का श्रेष्ठ क्रिया फल है। सत्क्रिया का अर्थ यही है, प्रयोजन यही है, फल यही है। वैसे इस प्रवचन का कुछ अर्थ, कुछ प्रयोजन है, किस कुछ प्रयोजन लेकर के ये प्रवचन किया जा रहा है, निरर्थक ये प्रवचन नहीं किया जा रहा है। कुछ आप देखिए ना कि इस श्लोक के द्वारा कुछ शिक्षा देने के लिए यह प्रवचन किया जा रहा है। जैसे देखिए, सामान्यतः लोग भागवत सप्ताह किस लिए कराते हैं? हमने तो खैर कभी कराया नहीं। किस लिए करते हैं? जनरली कुछ पुण्य मिल जाए इसलिए ऐसे करते हैं। I mean this is normally. हमको एक भक्त बता रहे थे, प्रभु जी हम हमारे मित्र तो मजाक बना सकते हैं, हमको बड़ा अच्छा लगा, मतलब हम लोग यजमान बन जाते हैं और पंडित जी भागवत बोलते रहते हैं, हमको बड़ा अच्छा लगता है। तो यानी कि 2-3 लाख रुपया यजमान बनने के लिए करते हैं, तो <laughs> ठीक है, तो मतलब यजमान बनने के लिए करते हैं, कुछ हो गया। लेकिन अब वाकई फल ये है कि भगवान की आराधना उससे हो जाए। कोई भी तपस्या कर रहा है, देखिए ये इतना आसान नहीं है। लोग बड़ी बड़ी तपस्या कर रहे हैं, अपने वो बाल उखाड़ लेते हैं, नाम नहीं रख रहे हैं, अपने बाल शेव नहीं कराएंगे, वो नाई को 100 रुपये क्यों दें, <laughs> वो पैसा बचाना चाहते हैं, उसे बाल उखाड़ेंगे या कुछ भी, एक्सट्रीम ऑस्टेरिटी, कपड़ा नहीं पहनेंगे, भोजन नहीं करेंगे, पता नहीं क्या क्या करते हैं। तो उनसे पूछो क्या इससे भगवान की आराधना हो रही है? आप उनसे पूछ लीजिए कि क्या आप इससे भगवान की आराधना कर रहे हो?
एक व्यक्ति के बारे में हम सुने कि वो कुछ कुछ विद्या सिखाते हैं किसी को, 51,000 रुपये लेते हैं, तो वह फिर कहीं किसी संस्था में समर्पित कर देते हैं, लेकिन भगवान को केंद्र में नहीं रख रहे हैं। एक व्यक्ति हैं, वो गौशाला चलाते हैं कानपुर में, बड़ी गौशाला है, बहुत बहुत धोती धोती ऐसे कुछ नाम है, भौतिक गौशाला, भौतिक गौशाला, भौतिक नहीं भौतिक नाम है उसका स्थान का। तो वो मतलब ठीक है, आप गायों की सेवा कर रहे हो वो, लेकिन यहाँ तक बोल दी कि कृष्ण भी भगवान इसलिए बने क्योंकि वो गायों की सेवा करते थे। <laughs> वो कुछ भी बोल रहे हो ना, कुछ पता ही नहीं क्या बोल रहे हो, कुछ भी बोल दे रहे। तो अब ऐसे कृष्ण को भगवान को रूप में वो ठीक से नहीं स्वीकार कर पा रहे ना। तो लोग बहुत सारे कर्म कर रहे हैं, भोजन करा रहे हैं, लेकिन यह नहीं को समझ रहे कि इससे भगवान प्रसन्न हो। जब भगवान पता ही नहीं कि भगवान कौन है, तो भगवान संतुष्ट हो ये कैसे मालूम चलेगा। इसलिए भागवतम सर्वलोकैक दृक् प्रधा, सभी मनुष्यों को दृष्टि प्रदान करने वाली है। हर व्यक्ति चाहता है कि वह जो कुछ कर्म कर रहा है उसका बहुत अधिक लाभ मिले। हर व्यक्ति चाहता है, नेचुरल है, काम करूं कम और लाभ बहुत ज़्यादा मिले। तो अब अगर यही चाहते हो तो भगवान को समर्पित करो इन चीज़ों को। तो इन सभी सत्क्रियाओं का, ये सब अच्छी क्रियाएं, तपस्या कर रहे हैं, दान कर रहे हैं, लेकिन उनका फल यही है कि फल वही फल माना जाएगा जब उसके द्वारा भगवान की आराधना होनी चाहिए। और कहीं अगर भगवान के विरुद्ध बात चलने लगी तो फिर निरर्थक है। बहुत तपस्या करते हैं, बहुत प्रवचन करते हैं, लेकिन बात यही आती है कि भगवान निराकार है, तो तुम्हारा सारा यज्ञ विफल हो गया, व्यर्थ हो गया। मोघाशा मोघ कर्माणो मोघ ज्ञान विचेतसः राक्षसीम आसुरीम चैव प्रकृतिम मोहिनीम श्रिता। उनकी मोक्ष की आशा, उनका नहीं भगवत धाम वापस जाने की आशा, मोघ आशा, मोघ कर्माणो स्वर्ग जाने के लिए जो कर्म कर रहे हैं वह, और मोक्ष प्राप्ति के लिए ज्ञान का प्रयास कर रहे हैं, वो सब मोघ हो जाएगा, अर्थात व्यर्थ हो जाएगा। भगवान के विरुद्ध नहीं जाना चाहिए बात। यत्र तथा आप, यत्र मतलब जहां, जहां आप में अर्पित धर्म कर्हिचित, अर्पित धर्म किसी भी प्रकार से न म्रियते, विनाश को प्राप्त नहीं होता है। This is brilliant, this is brilliant what is being spoken here. बहुत जबरदस्त। आप जप कर रहे हैं, कैसे भी जप करें, मुख से बोलना चाहिए Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ये कभी विफल नहीं जाता। ये srimad bhagavatam में हम सुन रहे हैं, ये कभी विफल नहीं जाएगी। भगवान का प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं, ये कभी विफल नहीं जाता है। यहाँ तो भक्तों का इतना भाग्य है कि सीधे भगवान की प्रसन्नता के लिए कर रहे हैं, भगवान को प्रणाम कर रहे हैं, कभी विफल नहीं जाता। और माया यही प्रीचिंग करती है, देखो कुछ नहीं हो रहा है। और भागवतम यही बोल रही कि बेटा इससे ज्यादा कुछ हो नहीं सकता है। <laughs> Is it not? एकांत लाभम वचसोनुपंसाम सुश्लोक मौलिर गुणमाधमा, इससे अधिक पढ़ाई कर नहीं सकते हो भागवतम से, इससे अधिक लाभ प्राप्त हो नहीं सकता। बारंबार यही प्रीचिंग हो रही है। This is such a wonderful thing.
यहाँ लोग क्या क्या चीज़ें प्राप्त करने के लिए कितना कंपटीशन करते हैं, यहाँ तो कोई कंपटीशन भी नहीं है कि ये लोग आ सकते हैं, ये लोग नहीं आ सकते हैं, केवल जिसकी इच्छा हो वो आ जाए बस। कितना बड़ा लाभ बताइए है, आपके सामने श्लोक है। जब भक्ति के कर्मों की बात छोड़ दीजिए, जो भक्ति के कर्म है वो तो बहुत दिव्य है, वो तो दिव्य है ही। जो अन्य तपस्या आदि है वह भी भगवान को अर्पित होता है तो वो भी अक्षय फल देने वाला होता है। तो बताइए भक्ति करेंगे तो कितना होगा। इसीलिए तो भक्तों अपने शरीर का ध्यान रखिए, ध्यान से सुनिए, ये शरीर बहुत बड़ा फल देने वाला है, बहुत बड़ा फल देने वाला है, क्योंकि इसी से हमें भक्ति करनी होती है। You can not neglect your body saying that I am not the body. मान जाओ, मान जाओ, मान जाओ। बाद में पूछेंगे प्रभु जी इसके इलाज कैसे कराएं, सर दर्द हो रहा है, डायबिटीज हो गई, फलान ढिमकाना, हजार तरह की चीज़ हो गई। मान जाइए, do be good boys good girl, मान जाइए कि आप देह नहीं हैं, लेकिन देह से बहुत बड़ा उपयोग करना है। डायबिटीज़ है तो आलू मत खाइए, <laughs> समझ आया? स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, go for morning walk something, उसमें जब कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। समझने का प्रयास कीजिए, ये बहुत बड़ा फल देने वाला है देह। क्या निस्वार्थ भाव से अर्थ हमेशा भगवान को ही अर्पित करना हुआ? यस, और का ठीक है। पुंसाम अतो, अतः मतलब इसलिए मनुष्य का विविध कर्म जो हैं, विविध कर्म भी विविध कर्मों के द्वारा अध्वराद्य और वैदिक अनुष्ठानों के द्वारा। देखिए हमेशा व्यक्ति वैदिक अनुष्ठान नहीं करता है, बहुत सारे अन्य कर्म भी करता है। किसी को दान कर दिया, किसी की सहायता कर दी, किसी गरीब की सहायता कर दी, हर तरह से पढ़ा रहा है, कुछ कर रहा है। दानेना, दान के द्वारा, च उग्र तपसा, और उग्र तपस्या के द्वारा, जैसे कृच्छ चंद्रायण व्रत। अब ये क्या होता है, अब जानते हैं अमावस्या से पूर्णिमा और पूर्णिमा से अमावस्या। तो अमावस्या में भोजन नहीं करेगा और फिर धीरे धीरे भोजन बढ़ाना शुरू करेगा पूर्णिमा तक, फिर पूर्णिमा से धीरे धीरे भोजन कम करना शुरू करेगा अमावस्या तक। ऐसे करके बहुत कठिन व्रत होता है। तो इसको करे, लेकिन भगवान प्रसन्न हो इसलिए, ना कि मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो। समझ में आ गया भाई? आपने एक बात समझ लीजिए कि धर्म व्यर्थ नहीं जाता है। अब धर्म हमने किया और उस धर्म को हमने किसी काम्य भावना से किया, तो भक्ति तो है नहीं, वो भक्ति तो है नहीं। अब भक्ति तो कैसे भी किया जाए वो तो अक्षय होती है। भाई ध्रुव महाराज ने तो सब सकाम भावना से किया, लेकिन बाकी जो कर्म कर रहा है व्यक्ति वो सकाम भावना से करेगा तो वो फल दे करके खत्म धर्म। समझे? मैं फिर रिपीट कर रहा हूं। जैसे जगत में कहते हैं कि कुछ पूजा होती है, पूजा करो, कैसे कहते हैं, भूल रहा हूं नाम, पुत्रेष्ट यज्ञ, पुत्र इष्ट यज्ञ, पुत्र की इच्छा से कोई यज्ञ करे, करा आपने, पुत्र मिल गया तो वो धर्म भी खत्म, और उसका आगे कोई फल नहीं मिलेगा। क्या ये समझ में आ गया एकदम स्पष्ट? ये पूजा करी, इससे ये लाभ मिल गया, पूजा खत्म, अब से कुछ आपको और आगे फायदा नहीं होगा। You can't cash in on those dharma, exhausted. आप गए, अपने पैसे उठाए, सब्जी ली, सब्जी फ्रूट लिया, फल खा लिया, पैसा खत्म, फल खत्म, पैसा खत्म। क्या ये क्लियर समझ में आ रहा है? एकदम एकदम क्लियर समझ में आ रहा है ना? पैसा लिया, फल आपने खरीदा, खा गए, फल भी खत्म, पैसा खत्म। लेकिन भगवान को वह फल अर्पण कर दिया तो फल तो मिला ही आपको, लेकिन हमें भगवान का आशीर्वाद भी प्राप्त हुआ। तो मान लीजिए किसी को अच्छा लगता है कि वह रोज दान करे, बड़ी अच्छी बात है, बहुत लोगों का मन होता है, तो दान को भगवान के संबंध में करे, भगवान का प्रसाद वितरण करे या और कुछ करे, वो तो खैर सीधे भक्ति है। लेकिन यह अगर ना कुछ कर ऐसा कर पा रहा हो तो भगवान आप इससे प्रसन्न हो जाएं, इस प्रकार की भावना से करें, ये आपको समर्पित है, मुझे इसके बदले में कुछ नहीं चाहिए, तो वह धर्म का फल अक्षुण्ण रहेगा, वह अक्षय रहेगा। तो हर दिन अक्षय तृतीया हम मना सकते हैं। आराधनम भगवतस, अगर वह आपकी आराधना के रूप में होता है, तब आराधन, तब भगवता आराधना आपकी आराधना के रूप में होता है, तो सत्क्रियार्थ, इन सभी क्रियाओं का यह वास्तविक फल है। क्योंकि धर्म अर्पितः यत्र, जिन भगवान में आप, जिन भगवान में अगर धर्म अर्पित होता है तो न म्रियते कर्हिचित, वह कभी मरता नहीं है, वह कभी नहीं मरता है। अब भक्ति की जाए तो फिर तो कहना है क्या, क्या इस तरह देवी देवताओं से लेना देना होता है? मुझे नहीं पता कि इस तरह का क्या मतलब होता है। क्या ऐसे इस तरह देवी देवताओं से लेना होता है? कुछ हमें समझ में नहीं आया आप क्या कहना चाहते हैं। देवी देवताओं से निष्काम भावना से कभी कोई पूजा करता है? आप कभी कभी अगर किए भी हो तो कभी किए हैं इस तरह से? बहुत रेयरली कोई होगा कि शिव जी की पूजा निष्काम भावना से करे। लोग कुछ लोग कर लेते हैं, कुछ लोग कर लेते हैं, ऐसी बात नहीं है, पर शिव जी से प्रेम है, उनकी पूजा करने की आदत है, शिव जी की पूजा कर रहे हैं, जल दे रहे हैं, कुछ चाहिए नहीं, तो अब शिव जी भगवान की भक्ति की ओर भेजते हैं। लेकिन सामान्यतः लोग देवताओं से इसीलिए, देवताओं की पूजा इसीलिए करते हैं कि धन संपत्ति घर आए, कष्ट मटे तन का, ऐसे कुछ है ना वो। ओम जय अम्बे गौरी माया, सॉरी मैया जय अम्बे गौरी, ऐसे कुछ आरती होती है ना, ऐसा कुछ आगे वाली पता नहीं कुछ है। जगदीश हरे हरे का भगवान हरि का भजन करे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सामान्यतः ये दुर्गा जी की आरती इसी प्रकार की होती है। आगे क्या होता है हमको भूल गया। तुमको निस दिन गावत, हाँ ऐसे हर ऐसे कुछ भी लिख देंगे, कुछ भी गा देते हैं वो लोग, हाँ कुछ कुछ भी ऐसे बोल देते हैं। तो इस प्रकार से वो पूजा करते हैं। श्रीधरी ब्रह्मा जी कहते हैं कि हे भगवान, आप चूंकि कामना पूर्वक आराधना करने वालों से अत्यधिक प्रसन्न नहीं होते हैं, अतएव कामनाओं की पूर्ति के लिए की जाने वाली क्रियाओं का उत्तम फल नहीं होता है। कर्मों का उत्तम फल तो आपकी प्रसन्नता ही है। कामना की पूर्ति तो परमात्मा की प्रसन्नता का अवान्तर फल है, वह केवल प्रलोभन के लिए। समझे आप, अवान्तर मतलब साइड बेनिफिट। भगवान प्रसन्न है तो अब कुछ साइड बेनिफिट तो अपने आप ही व्यक्ति को मिलता है। ऐसा नहीं भगवान कहे मैं खाली प्रसन्न हूँ, मैं प्रसन्न हूँ और आपको कुछ देंगे नहीं। जैसे सुदामा का एकमात्र इच्छा यह थी कि वह कृष्ण को प्रसन्न करें, उनके मन में और कोई इच्छा नहीं थी। लेकिन अवान्तर फल, साइड बेनिफिट यह रहा कि उनको अब महल आदि प्राप्त हो गया। ये समझिएगा कि भक्ति अगर व्यक्ति कर रहा है, मतलब धर्म कर रहा है, तो उसके साइड बेनिफिट होते ही। जैसे व्यक्ति आम का पेड़ किस लिए उगाता है? उत्तर बड़ा स्पष्ट है, आम के फल के लिए। तो छाया नहीं मिलती है? आम का पेड़ उगा रहे हैं तो क्या छाया नहीं मिलेगी? तो आप कहें क्या बात करना, छाया तो मिलेगी। तो क्या केवल छाया के लिए आम का पेड़ उगाते हैं? हमारे शशिकांत प्रभु तो फार्मिंग एक्सपर्ट हैं। आप गेहूं उगाते हैं तो गेहूं तो मिलता ही है, साथ में उसका धान नहीं सॉरी छिलका या जो भी कह सकते हैं फॉडर तो मिल ही जाता है। तो क्या हम छिलके फॉडर के लिए गेहूं उगाते हैं? गेहूं के लिए उगा रहे हैं, साइड चीज़ें अपने आप मिल जाती हैं। तो व्यक्ति भगवान को प्रसन्न कर रहा है तो भगवान आपकी भौतिक आवश्यकताओं को तो अपने आप रखते ही ध्यान, उसमें कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन मुख्य बात है भगवान को प्रसन्न करना। इसी अर्थ का प्रतिपादन पुंसामतः इत्यादि श्लोक के द्वारा किया गया है। इसका अर्थ है कि मनुष्यों के द्वारा किए जाने वाले यज्ञ आदि अनेक प्रकार के कर्म, दान, कठोर तपस्या एवं व्रतानुष्ठान का उत्तम फल आप श्री भगवान की प्रसन्नता ही है। बिल्कुल स्पष्ट है। जो कर्म आपको समर्पित कर दिया जाता है वह अक्षय हो जाता है, वह कभी नष्ट नहीं होता। परंतु जोड़ लीजिएगा, परंतु कामना विशेष की पूर्ति के लिए किया गया कर्म तो कामना की पूर्ति करके विनष्ट हो जाता है। जैसे एक सिंपल सी बात अपने मैं जीवन से बता रहा हूँ। जैसे मैंने आईआईटी के लिए तैयारी किया तो वो कामना से युक्त था कि निष्काम भावना से था? स्पष्ट है, कामना से युक्त था। अब मैं जो उसकी पढ़ाई किया वो मेरे कुछ काम आ रही है? बिल्कुल एकदम क्लियर हो जाएगा इससे। क्या जो पढ़ाई किया वो कब तक काम आई? बस क्वालिफाई होने तक, उसके बाद तो कुछ नहीं काम आ रही ना। अच्छा, जिस दिन से मैंने जप करना शुरू किया 2003 से, वो सारा जप मेरे आज काम आ रहा है कि नहीं आ रहा है? और आप लोगों का भी आगे भी जन्म जन्मांतर काम आएगा कि नहीं आएगा?
हाँ, is it not? यद्यपि काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि मेरे एटलीस्ट 2 महीने के Hare Krishna IIT में सेलेक्ट होने के लिए ही थे। <laughs> ये भी इंटरेस्टिंग है कि IIT में करा दीजिए, IIT करा दीजिए। तो that's quite interesting. सकाम भावना से किए गए थे, एक दो माला करते थे, लेकिन मतलब यहाँ एक अमेजिंग बात है कि भगवान का नाम तो कभी व्यर्थ नहीं जाता। भगवान आप प्रसन्न हो, मुझे, मैं प्रार्थना करता था कि भगवान आप, मुझे पता है आपसे भौतिक नहीं मांगना चाहिए, लेकिन मेरी इच्छा है पूर्ण कर दीजिए। तो वह Hare Krishna, तो भगवान की भक्ति तो खैर कभी नष्ट नहीं होती, आप चाहे कुछ भी हो, लेकिन भगवान को वह धर्म अर्पित था कि नहीं था ये बताइए। आप ये तो नहीं कह सकते मैं भगवान का फोटो सामने रख करके उनको Hare Krishna Hare Krishna करता था। उससे पहले हम साई जी का कर रहे थे, ओम साई नमः ओम साई नमः, पिताजी बोलते साई जी का फोटो रख करके। हम तो बहुत स्पष्ट बोल रहे हैं, हमको कुछ पता नहीं, तुमने हो सकता साई जी सुन ले। तो वहां मैं उस मंत्र को साईं जी को अर्पण कर रहा था, फिर समझ में आ गया कृष्ण भगवान है तो कृष्ण को अर्पण कर रहे थे। अर्पण करना तो हम रोक नहीं सकते हैं ना, अर्पण समझते हैं ना आप, देवताओं को भी कुछ अर्पण कर रहे होते हैं। तो अगर अपनी धर्म आदि से, तपस्या से व्यक्ति भगवान को अर्पण करना सीख जाए तो फिर व्यक्ति के वह धर्म वह अक्षय हो जाता है। जैसे भी मेरे को एक आइडिया आया, अब पता नहीं किसी के पास हो तो बताना, हम एक भक्त को बोले उसने अब तक किया नहीं, I chose him particularly to give him infinite benefit, लेकिन अभी तक वो ट्रांसफर नहीं किए पैसा। देखिए हम पैसा मांगते मांगते नहीं किसी से, लेकिन मेरी बड़ी इच्छा हुई कि मैं मंदिर जाता हूँ तो मन में आया कि हम फूल माला की सेवा भगवान की करें। अपने घर में तुम्हारे ठाकुर जी हैं ना, विग्रह की सेवा में भी हम दे सकें कुछ। 300 रुपये के 6 माला आती हैं तुलसी की माला आजकल अवेलेबल, सोचिए। तो मैं भक्त को बोला कि मैं एक महीने रोज जाऊंगा और मैं आपके बिहाफ पर भगवान को अर्पण करूंगा, मेरी इच्छा है। तो वो नहीं दिए। मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि वो नहीं देना चाहते, but at least he has not given up till 2 days. You should grab this opportunity. क्या आप में से सभी लोग Vrindavana आकर के Vrindavana भगवान को अर्पण कर सकेंगे? देखिए सब जगह भगवान है, उसमें कोई है नहीं, लेकिन प्रभुपाद के द्वारा विशेष स्थापित देते, मुझे कोई करे ना करे, मेरे पास जो कुछ है मैं तो कुछ तो करता ही रहूँगा, लेकिन बात बड़ी इंटरेस्टिंग है ना। तो क्योंकि शास्त्र श्रवण नहीं किया है प्रामाणिक रूप से, या कह सकते हैं रोज, तो व्यक्ति सोच रहा है यार नहीं तो कितना लोगों के पास अनाप शनाप पैसा है। मैं एक भक्त बता रहे थे 84,000 रुपये उनका किराया है घर का, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ <laughs> उनकी 84,000। और अपने नालायक बच्चों पे कितना पैसा खर्च करता है व्यक्ति, उसमें वहां अर्पण करके क्या मिल गया जरा बताइए। लाख लाख रुपए व्यक्ति फीस अपने भरता है, है ना। हमारे रिश्तेदार के बच्चे की फीस 7वीं 8वीं पढ़ रही बच्ची 17,000 रुपये महीने की है, हम तो 300 रुपये 9,000 rupees per month, is it not? लेकिन लोग सोचते ही रहते हैं पता इनको देखिए मुझे क्या मिलेगा, तो देख लो क्या मिलेगा यहाँ पे।
आप समझ रहे हैं ना, मैं आपको ब्रह्मा जी का राज्य तो नहीं मांगूंगा। <laughs> Not I was just, मैं पर्टिकुलरली मैं ग्रुप पे पोस्ट नहीं किया, मैं उनको ही बोला कि आप करो। अभी एक भक्त ने हमको 30,000 रुपये दिए, हमने तुरंत देख, मैं क्या करूंगा, मैं तो इतना खाता ही नहीं, मैं तो खाता ही 30-40 रुपए की चीज़ हो। तो हमने कहा चलो ठीक, देख भक्त को फ़ोन किया, हमने कहा गीता चाहिए, मैंने कहा मैं तो गीता हाथ से नहीं बांट रहा हूँ। कहते हाँ। हमने कहा तुरंत, मैंने अभी कल ही तो दिया उन्हें, मैं तुरंत हमने उधर जाओ ले जाओ, तुरंत सारा एक एक रुपया सारा हमने कहा सब गीता ट्रांसफ़र कर दिया मैं तुरंत, भाई जाओ भगवान के लिए जाना चाहिए, ये गीता के लिए आया, गीता में जाना चाहिए। तो अब देखिए हुआ क्या, मैंने तो खाली बटन दबाए ना, ये ढूंढ लिया कि भाई इधर से व्यक्ति ने दिए हैं, दूसरे व्यक्ति को दो, और अपना भी लाभ हो गया गीता वितरण का। मैं जाकर गीता नहीं बांटने वाला, मेरे पास तो समय भी नहीं इस तरह से बांटने का। तो जिस भक्त को पास जरूरत है उसको हमने कहा भाई कल तक आपके पास डिस्पैच हो जाएगा। अक्ल होनी चाहिए, अक्ल होनी चाहिए। जो धन दान किया है और जो उपयोग किया है बस वही आपका है, बाकी तो सब आपका है ही नहीं। मैं पूछूं कितने पैसे, 1 करोड़ रुपए कितना यूज़ कर रहे हो? 10-20 हज़ार रुपये तो तुम्हारे पास है, तो 10-20 हज़ार रुपये ही ना। लेकिन क्या करें, लोग समझ नहीं पाते हैं। और कितना सिंपल है, कितना सिंपल है, थिंग्स are very simple. आप पता नहीं कि लोगों के पास इंटेलिजेंस नहीं है। आप देखिए, मुझे खुश होना चाहिए ना, 30,000 रुपये आए, हाँ हाँ मेरे पास आए, <laughs> नहीं नहीं कम आए, अब मैं इसको भगवान को दूंगा। तब ऑब्वियसली मटेरियल चीज़ों के लिए, भौतिक चीज़ों के लिए नहीं मांग रहा हूँ, मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि क्या हुआ और मैंने क्या किया। This will increase my love for Lord. समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं? 30,000 में से 50-25 पैसे भी हमने अपने पास नहीं रखे। हमने कहा 30,000 रुपये गीता के लिए आए हैं, गीता के लिए जाने चाहिए। गाय के लिए जो भी लोग देते हैं गाय के लिए जाने चाहिए। Make sense to the devotees. 10% तो आप कम से कम रखिए कि इतना हमें अपने भगवान की सेवा के लिए देना है, दान करना ही है। ऐसा नहीं कि हम भक्त हो गए तो सारा दान हम ही खा जाएंगे। One should learn this, it helps to become selfless. अब हम यहाँ क्लास में बता रहे हैं, अब जब इसके बाद धन नहीं है तो कोई बात नहीं, शरीर सेवा करो कोई बात नहीं, लेकिन अगर धन है तो देना चाहिए, नहीं तो वो पैसा हम अपने इंद्रिय तृप्ति में लगाएंगे, वो पैसा हमें गिराएगा। महाराज बड़ा एग्जाम्पल देते सुंदर वो कि नाव है <laughs> और नाव में छेद हो जाए और पानी आना शुरू हुए तो व्यक्ति खुश होगा कि अरे वाह खूब पानी आ रहा है, इससे हम चाय बनाएंगे। दोनों हाथ उलीची, यही सयाना काम कि पानी आ रहा है, वो जल भर रहा है, पैसा आ रहा है, तो उस पैसे से दूसरों का कल्याण करना चाहिए, इससे भगवान प्रसन्न होते हैं। प्राणेर अर्थेर धिया वाचा श्रेय आचरणम सदा।
तो एनीवेज, तो हम आपको एग्जाम्पल दिए, जो कर्म आपको समर्पित किया जाता है वह अक्षय हो जाता है। तो आप कहेंगे प्रभु जी हम कर्म तो समर्पित नहीं किए, धन समर्पित किए। समझने का प्रयास कीजिए, जो धन आपने कमाया तो वह धन कमाने में कुछ पैसा, कुछ श्रम लगा, कुछ कर्म लगा, तो वह कर्म भगवान को समर्पित माना जाता है अगर व्यक्ति धन को समर्पित करता है। Is it make sense? Yes. नहीं समझ आया? मान लो 5,000 रुपये का आपने धन कमाया, तो 5,000 को कमाने के लिए आपके 2-4 घंटे लगे, या मान लो आधा घंटा लगा। तो अब वो 5,000 रुपये अपने भगवान को अर्पित किए तो वह आधे घंटे भगवान को अर्पित हो गए, वो सारा कर्म भगवान को समर्पित हो गया। क्या कहते हैं ये होपोनोपोनो प्रेयर क्यों अर्पित कर रहे हैं? <laughs> It's not needed here. सारार्थ दर्शनी, जो कर्म आपको समर्पित कर दिया जाता है वह अक्षय हो जाता है, वह कभी नष्ट नहीं होता। कामना विशेष की पूर्ति के लिए किया गया कर्म तो कामना की पूर्ति करके विनष्ट हो जाता है। स्पष्ट है। देखिए एक और एंगल समझिए, इस जगत में लोग इन्वेस्ट करते हैं म्यूचुअल फंड्स में, तो मान लो 10 लाख इन्वेस्ट किए और वो 20 लाख हो गए तो बड़े खुश होते हैं, यानी कि पूरा, अब उस कहते हैं अच्छी जगह मेरा पैसा लगा, मेरे 20 लाख रुपए लगे हुए। <laughs> It's not है ना। लेकिन कोई ऐसा भी कोई फंड है म्यूचुअल फंड जहां कहे कि आपके असीमित लाभ हो। अब विश्वास नहीं होता है तो व्यक्ति धन को नहीं करता। हम देख रहे हैं कि कुछ ग्रुप पे भक्त हैं, बिना मांगे हुए मुझे कुछ ना कुछ देते रहते हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप अपना अपना पैसा वॉलेट निकालो और मुझे देना शुरू करो, वो आपका भाग्य है, वो आपका दिमाग है, बुद्धि कहाँ पे लगानी चाहिए। बट हम seeing every some devotees have made a habit, Ekadashi में द्वादशी में देते हैं, एक तो इधर आएगा तो 1000 गुना होगा। और आप, मैं ईमानदारी की बात बोल रहा हूँ, <laughs> मुझे कोई एक्स्ट्रा खर्चे नहीं है। मैं जैसे ब्रह्मचारी जीवन में रह रहा था वैसे ही एक और ब्रह्मचारी संग रह रहा हूँ, there is no extra खर्चा। और हम भी रोज 550 रुपये गायों के लिए रोज रोज इतना तो गायों की सेवा के लिए जाता है, और जो कुछ भी अन्य हो जाता है वो भी करते हैं। तो करना क्या है, is it not, क्या क्या जरूरत है, जो भगवान दे उसी को तो हम नहीं भोग पा रहे हैं। तो आप देखो कि वो पैसा जो हम दान में नहीं देते कहाँ जाता है। डॉक्टर आकर दान लेता है, लाइए दान दीजिए, <laughs> हजारों रुपए घुस जाएगा। घुसेगा कि नहीं घुसेगा? या वकील या कोई और वो लेके जाएगा, वो जाना ही है हमारे हाथ से। और आप देखना कि जब भगवान को देते हैं, भक्तों को देते हैं, कितना लाभ होता है। अब विचार कर लेना, ठीक है। देखिए ऐसा नहीं, मुझे मेरा कर्तव्य यहाँ ये है कि मैं ज्ञान दूं धर्म का, ये नहीं मैं बोलूं कि क्या कहते हैं उसको, ढिंडोरा पीटता रहूं, अच्छा आज ये हो गया है, वो अनाउंसमेंट हो रहा है, 500 रुपये दीजिए, 1000 रुपये दीजिए। ये तो बहुत चीप हो जाता है। व्यक्ति खुद को आग्रह होना चाहिए कि मेरा पैसा है उस भगवान की सेवा में लगना चाहिए, ये बात है।
भौतिक जीवों को जो दान दिया जाता है वो बंधन कारण होता है, तब होता है जब आप उससे कुछ भौतिक मांगो तब। कोई जीव है, कोई भूखा है मान लो, और आप उसे कुछ दे रहे हैं यह समझते हुए कि भगवान उससे प्रसन्न हो, तब बंधन नहीं लगता है। यही तो आप सीख रहे हैं यहाँ पे, ये तब बंधन नहीं लगता है। यस, तब दया है। मान लो कोई व्यक्ति भूखा है, उसे आप गीता देंगे नहीं, आप उसको 3.13 के श्लोक के अनुसार प्रसाद देंगे। प्रभुपाद जी अपने लेक्चर में बोलते हैं, if person is hungry how can you hear lecture, give him prasadam. बस सिंपल सी बात है, बस थोड़ा सा देखना चाहिए कि व्यक्ति योग्य है कि नहीं है। सारार्थ दर्शनी, चूंकि भौतिक कामनाओं से रहित व्यक्ति ही भक्ति में श्रेष्ठ हैं, अतः भगवान की को लौकिक वैदिक कर्मार्पण रूपी भक्ति शुद्ध भक्ति में आसक्ति की प्रधानता सहित भौतिक कामनाओं का भाव उत्पन्न करती है। फिर समझिए, बड़े लंबा फ्रेज हुआ। चूंकि भौतिक कामनाओं से रहित व्यक्ति ही भक्ति में श्रेष्ठ से सॉरी चूंकि भौतिक कामनाओं से रहित व्यक्ति ही भक्ति में श्रेष्ठ हैं, ठीक। अतः भगवान को लौकिक वैदिक कर्मार्पण रूपी भक्ति शुद्ध भक्ति में आसक्ति की प्रधानता सहित भौतिक कामनाओं का अभाव उत्पन्न करती है। मतलब व्यक्ति निरंतर शुद्ध भक्ति ना भी कर पाए, उसे कोई और पूजा कुछ और यज्ञ भी करने पड़ रहे हो, तो वह भी अगर भगवान को समर्पित करता हुआ चलता है, भक्ति मुख्य रूप से कर रहा है लेकिन और कुछ वेद कुछ और कर्म भी करने पड़ रहे हैं, तो वह भगवान को समर्पित करता हुआ चलता तो उसकी भौतिक वासनाएं समाप्त होती हैं। और इसलिए, और ऐसा क्यों करने की जरूरत है, क्योंकि जो व्यक्ति निष्काम है वह भगवान को अधिक प्रसन्न करता है। क्लियर? विविध कर्म भी अर्थात विविध लौकिक कर्मों तथा अध्वराध्यायी अर्थात वैदिक अनुष्ठानों के माध्यम से किया गया यजन अर्थात यज्ञ जो किस आपको अर्पित किया जाता है सफल होता है, मतलब उसमें कोई त्रुटि नहीं होती। भगवान द्वारा गीता में यत् करोषि यदश्नासि आदि श्लोक द्वारा इसकी शिक्षा दी गई है। Shrimad Bhagavad Gita 9.27। यत् करोषि यदश्नासि यज्जुहोसि ददासि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व मदर्पणम्। हे कुंती पुत्र, तुम जो कुछ करते हो, जो कुछ खाते हो, जो कुछ अर्पित करते हो या दान देते हो और जो भी तपस्या करते हो उसे मुझे अर्पित करते हुए करो। कर्म मिश्र भक्ति अर्थात जब भक्ति सबसे प्रमुख होती है तो सभी लौकिक तथा वैदिक कर्म अर्पित किए जाते हैं। पहले इतना समझिए, इसका क्या मतलब है।
कर्म मिश्र भक्ति का मतलब है भक्ति है मुख्य, उसमें कर्मों का सम्मिश्रण है, अर्थात केवल भक्ति नहीं की जा रही है, कुछ कर्म कांड आदि भी किया जा रहा है, लेकिन उसको भी भगवान को समर्पित करना चाहिए। ठीक है, भक्ति कर रहा है साथ साथ कुछ पूजा पाठ भी और कर रहा है, तो वह पूजा पाठ भी भगवान को समर्पित करना चाहिए। इसमें भक्ति मुख्य है और कर्म थोड़ा साइड में है, गौण रूप से कर्म किया जा रहा है। किंतु भक्ति मिश्र कर्म अर्थात जब भक्ति एक गौण तत्व होती है तो वैदिक कर्म अर्पित किए जाते हैं, न कि लौकिक कर्म। समझे आप? मैं समझाने का प्रयास करता हूँ। हाँ, पहली चीज यार नहीं, मैं ठीक से समझा नहीं पाया, समझाता हूँ। देखिए, व्यक्ति भक्ति मुख्य रूप से कर रहा है और कुछ लौकिक और वैदिक कर्म साइड रूप से कर रहा है। तो जब कर्म मिश्रित भक्ति होती है, यानी भक्ति मुख्य है और कर्म थोड़े हैं, तो वो सारे कर्म भगवान को समर्पित किए जाते हैं, ये कहते हैं। फिर कह रहे हैं भक्ति मिश्र कर्म अर्थात जब भक्ति एक गौण तत्व होती है, भक्ति कम हो रही है और वैदिक कर्म आदि बहुत ज़्यादा हैं, तो जो बाकी सारे कर्म है उसके दो विभाजन हो गए, वैदिक कर्म और लौकिक कर्म। तो वैदिक कर्म भगवान को अर्पित किए जाते हैं, लेकिन लौकिक कर्म जैसे बोलने चालने के कर्म नहीं किए जाते। किंतु केवल भक्ति अर्थात शुद्ध भक्ति में केवल श्रवण और कीर्तन आदि लौकिक कार्य ही अर्पित किए जाते हैं तथा यही भेद है जो अर्पण के उद्देश्य के कारण दृष्ट होता है। समझने का प्रयास कीजिए। भगवान की भक्ति हम लोग जो कर रहे हैं शुद्ध भक्ति के प्रोसेस में व्यक्ति कुछ अलग नहीं कर रहा होता है। जो उसकी जो शरीर की क्रियाएं होती हैं, बोलना, देखना, सूंघना, ये सब कर रहे हैं ना, वो सब भगवान को समर्पित की जाती हैं। शुद्ध भक्ति में कोई विशेष अलग रूप से वैदिक कर्म नहीं किया जाता है। श्रवणम, कीर्तनम, विष्णु स्मरणम इत्यादि यही कर रहे हैं ना। इसमें ये जो लौकिक कार्य का मतलब जो जगत में हमारे सामान्य कार्य हम लोग करते हैं, बोलने सुनने की, वो सारे के सारे भगवान को समर्पित होते हैं। जो शुद्ध भक्ति के प्रोसेस है उसमें हमारे सारे कार्य भगवान को समर्पित हो जाते हैं। ये बात यहाँ पे कह रहे हैं जी। जो डायरेक्ट भक्ति योग है उसमें सारे कार्य, अभी हम लोग बोल ही तो रहे हैं, बातचीत तो कर रहे हैं, तो वो सारी चीजें भगवान को समर्पित हो जाती हैं। बस ये बात बोल रहे हैं, ये प्रोसीजर है। नेक्स्ट, भगवत bhajan द्वारा सत्क्रियार्थो अर्थात सर्वश्रेष्ठ कर्म ही उद्भूत यानी प्रकट होते हैं, क्योंकि आपके लिए अर्पित किया गया धर्म न म्रियते अर्थात कभी नष्ट नहीं होता, अपितु आराधना के रूप में परिणत हो जाता है। अर्थात जिस धर्म का मुख्य उद्देश्य भौतिक इच्छाओं की पूर्ति है वह नष्ट हो जाता है। जो भौतिक इच्छाओं की पूर्ति के लिए कर्म किया जाता है वह समाप्त हो जाता है।
लेकिन भगवत आराधना के लिए किया गया कर्म कभी समाप्त नहीं होता। इसीलिए कोई जितने समय के लिए भक्ति कर रहा है, श्रवण कीर्तन करता है, जप करता है, उसका बहुत बड़ा लाभ हो रहा है, बहुत बड़ा लाभ हो रहा है। इसलिए जो जितनी भक्ति कर सके उसके लिए उसको उतना प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। 4 माला कर रहा है बहुत अच्छी बात है, 8 माला कर रहा है बहुत अच्छी बात है, 16 कर रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि जो कुछ भी है वह कभी नष्ट नहीं होगा। कई बार हम लोग सुनते हैं लेकिन कभी कभी हम लोग उसको प्रचार ठीक से नहीं करते। मान लो कभी कोई एक ही माला कर रहा है तो गया तो क्या कर रहा है, अरे भाई एक माला कर रहा है या मंदिर की परिक्रमा कर रहा है या Vrindavana की परिक्रमा कर रहा है, जहां उसकी जो रुचि हो रही है भगवान के लिए कुछ भी जो कर रहा है वो सब उसके अकाउंट में जुड़ेगा। प्रभुपाद जी कितना अच्छा बोलते हैं, कहते हैं कि तुम इस प्रवचन को समझ भी ना पाओ, खाली सुन रहे हो तो भगवान तुम्हारे हृदय को शुद्ध करना शुरू कर देंगे। धर्म का उद्देश्य तो हृदय को शुद्ध करना ही है, भौतिक इच्छाओं की पूर्ति धर्म का उद्देश्य नहीं है। धर्मा ही आप वर्गस्य नार्थो अर्थाय उपकल्पते, ऐसे करके श्लोक प्रथम स्कंद है। ये प्रभुपाद कहते हैं भागवतम का सबसे महत्वपूर्ण श्लोक है। धर्म का संपादन अर्थ उपार्जन के लिए कभी नहीं करना चाहिए, अपवर्ग के लिए करना चाहिए, मतलब मोक्ष के लिए करना चाहिए। और मोक्ष तभी मिलता है जब व्यक्ति का हृदय शुद्ध होता है। एकदम स्पष्ट देखना, अगर कोई निष्काम भावना से जप करता है, Bhagavad Gita के 17 अध्याय में ओम तत्सत वाला सेक्शन वहां पे आता है, भगवान के नाम को अगर निष्काम भावना से किया जाएगा तो मोक्ष की इच्छा अपने आप आने लगती है, इस जगत से बाहर निकलने की इच्छा अपने आप आने लगती है। ये भगवान के नाम का प्रभाव इस प्रकार का है। और वही व्यक्ति अगर नाम को भौतिक इच्छा के से करता है तो उसको बहुत देर में लाभ प्राप्त होता है। ये भगवान के नाम का बड़ा प्रभाव है। इसीलिए साधन सुनना चाहिए, मतलब सॉरी क्षमा कीजिएगा, सिद्धांत सुनना चाहिए। जैसे मेरे आप प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखिए, मैं IT के लिए कर रहा था जब, लेकिन मैंने प्रभुपाद के ग्रंथ को भी पढ़ना शुरू किया तो मुझे समझ में आया कि भाई ये कोई तरीका नहीं है भगवान का नाम उच्चारण करने का। सो इसी I was praying, लेकिन प्रे करते समय भी बोल रहा हूँ कि भगवान ये इच्छा ठीक नहीं है। तो देखा जाता है कि लोग कुछ भक्ति करते हैं और केवल भौतिक इच्छा के लिए करते, सिद्धांत नहीं सुनते, तो कुछ समय के बाद बंद करते हैं। मुझे बता रहा हूँ, मैं बिल्कुल स्पष्ट बता रहा हूँ, लोग 16 माला करने वाले भी हैं और अब मुझे बाद में मैसेज किए कि हम तो इस्कॉन छोड़ दिए हैं। क्यों छोड़ दिए इस्कॉन? इस्कॉन आपके घर में डाका डाल रहा है, ये दुख दे रहा है। तो सिद्धांत ना सुनने वालों की बहुत लंबी गति नहीं हो पाती। मतलब ठीक है, जो जब किए हो तो लाभ होगा उनको, लेकिन अब बहुत लंबे समय तक वह टिक नहीं पाते भक्ति में। तो सिद्धांत सुनकर के व्यक्ति अगर भक्ति करेगा तो फिर वो जल्दी प्रगति करता है। इसीलिए पूछिए, कुछ पूछ रहे हैं, माइक पूछिए, माइक पूछिए।
प्रभु जी लास्ट लाइन है वह नष्ट हो जाता है, तो नष्ट हो जाता है इन the sense कि भौतिक इच्छाओं के से किया गया जो धर्म है वो उसका फल मिल गया, इच्छाएं पूरी हो गई और उसके बाद पुण्य नष्ट हो गया।
बस खत्म, बस खत्म, वो आगे कुछ नहीं मिल रहा उसको। यस, आगे कुछ नहीं मिला। क्षीणे पुण्य मर्त लोकम विशंति, कर्म किया, स्वर्ग प्राप्ति हुई, कर्म क्षीण, खत्म। वो होटल वाला एग्जाम्पल आप सुने हैं ना कि पैसा दिया, 4 दिन 5 दिन होटल में रुके, उसके बाद गिर गए, खत्म। गिर गया मतलब घर गिरने का मतलब घर से निकलो यहाँ से, अब यहाँ पे तुम्हारा कुछ और काम खत्म। माइक बताइए, पूछिए।
ये सारार्थ दर्शनी में विविध कर्म भी के ऊपर जो लाइन लिखी है, अतः भगवान को लौकिक वैदिक कर्मार्पण रूपी भक्ति शुद्ध भक्ति में आसक्ति की प्रधानता सहित भौतिक कामनाओं का अभाव उत्पन्न करती है। तो ये मीनिंग तो समझ आ रहा है, पर वैदिक कर्मारोपण रूपी भक्ति का
मतलब जो लौकिक और वैदिक कर्म है, जैसे मान लीजिए कोई उसने अग्निहोत्र यज्ञ किया, तो अग्निहोत्र यज्ञ से भगवान प्रसन्न हो, तो अगर ऐसी भावना उसकी रहेगी तो उसके हृदय से भौतिक इच्छाएं समाप्त होती जाती हैं। देखिए अंतर है, आप पहले किसी की पूजा कुछ कर्मकांड करवाते थे तो आपके पास जो लोग आते थे कर्मकांड के लिए, वह कर्मकांड करने के बाद क्या अपने हृदय को शुद्ध अनुभव करते थे? बताइए, मैं क्या बताइए, क्या उनके मन में था अब हमको ये मिल गया, अब हमें और कुछ नहीं चाहिए, बोलते थे ऐसा? बताइए, बोलिए बोलिए बोलिए।
नहीं, वो तो आतुर हो जाते थे कि अब फल मिलेगा, फल मिलेगा।
ये फल मिल गया, फिर वो नेक्स्ट फल के लिए तैयारी, बच्चा हो गया, बच्चे की पढ़ाई के लिए पूजा करो, लाइक that. लेकिन जब भगवान को अर्पित वो कर्म होता है तो व्यक्ति के हृदय शुद्ध होने लगता है। देखिए आपको प्लीज़ समझने का प्रयास कि सब लोग जप नहीं करेंगे, लेकिन कभी कभी आप देखेंगे लोग कहेंगे अच्छा गीता के लिए दान ले लीजिए, 50 गीता हम करवा देते हैं। होता है कि नहीं होता है? करते हैं लोग, ये करते हैं कि वह 50 गीता का दान कर देंगे, 100 गीता का दान कर देंगे, भक्ति नहीं करेंगे। या कुछ प्रसादम वितरण हो रहा है भक्तों के लिए तो दे देंगे दान, ठीक है। वह खुद जप वप नहीं कर रहे होते हैं, लेकिन वह धन भगवान की सेवा के लिए, भक्तों की सेवा के लिए दे देते हैं। मंदिर में सब लोग जो आते हैं सब लोग जप कर रहे होते हैं, लेकिन कुछ पैसा डाल के चले जाते हैं। तो भगवान को अर्पण कुछ कर्म हो जाता है तो बहुत होता है। देखिए सिंपल सी बात है, लौकिक और वैदिक समझने का प्रयास कीजिए। उसने कुछ कर्म किया, नौकरी करी, नौकरी करना लौकिक कर्म है, अब उससे पैसा आया, पैसे को भगवान की सेवा में लगा दिया। लेकिन वैदिक कर्म का मतलब हुआ कि वह कुछ अनुष्ठान कर रहा है और उससे भगवान को समर्पित कर रहा है। तो दोनों में अंतर आ गया कि नहीं? अच्छा, भक्ति में क्या है? भक्ति में जो हम सामान्य कार्य करते हैं वही भगवान को समर्पित करते हैं, तो कोई बड़ी बात नहीं। ऐसे नहीं कि हम विशेष रूप से कोई आयोजन करेंगे, स्वाहा हा हा करेंगे तब भगवान को संतुष्ट करेंगे। ठीक है, माइक पे बताइए।
शुद्ध भक्ति में आसक्ति की प्रधानता सहित, मतलब वो शुद्ध भक्ति कर रहा है,
मतलब उस हाँ ना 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 ना, उसमें फंडा ये है, ठीक है, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया।
कर्म मिश्रित भक्ति।
भगवान को वो लौकिक वैदिक कर्मारोपण रूपी भक्ति शुद्ध भक्ति में आसक्ति की प्रधानता सहित भौतिक कामनाओं का भाव उत्पन्न करती है। तो यहाँ कहते हैं कि यह कर्म मिश्रित भक्ति है। यस, मुख्य उसका आसक्ति है भक्ति करना, लेकिन और कुछ कार्य करने की भी आसक्ति है, कह सकते हैं कुछ इंक्लिनेशन है, वो कर रहा है, तो वह भी भगवान को समर्पित करते हुए चलता है और उससे जो है भौतिक कामनाओं का भाव हो जाता है। ये बोल रहा है।
कहाँ गए हम लोग? ठीक है, पढ़ लिया था ना हमने। ओके। क्रम संदर्भ, निष्काम भाव से की गई आपकी पूजा आदि ही श्रेष्ठ है तथा भौतिक कामना से रहित किए गए विविध कर्म जिनके द्वारा आपका bhajan होता है वे उत्तम है। बिल्कुल स्पष्ट है। इन कार्यों द्वारा आपको आराधनम अर्थात प्रसन्न करने से वे सफल होते हैं तथा आपकी प्रीति न म्रियते अर्थात सदैव विद्यमान रहती है। मतलब भगवान उससे सदा प्रसन्न रहते हैं और वह भी भगवान के प्रति प्रीति से युक्त होता जाता है। तात्पर्य, परम भक्ति जो 9 विभिन्न आध्यात्मिक कार्य यथा श्रवण, कीर्तन, स्मरण, अर्चन, वंदन इत्यादि द्वारा संपन्न की जाते हैं, तड़क भड़क स्वभाव के लोगों को सदैव अच्छी नहीं लगती। इसका क्या मतलब हुआ? उनको जब तक कुछ बहुत बड़ा आयोजन नहीं होगा, हाँ हाको डाको से कहते हैं नहीं होगा, तो उनको नहीं समझ में आएगा। हम लोग गए थे जोधपुर में, बस गए थे बस पार्टी लेके और पुस्तक वितरण कर रहे थे, तो वहाँ 1008 कुंडीय यज्ञ होगा। अब जब तक इतने कुंड में अग्नि नहीं फूकी जाएगी, धुआं नहीं होगा, सॉरी उड़ेगा, तो उनको लगेगा नहीं कि कुछ धर्म हुआ। इसलिए ऐसे लोगों को ऐसे भक्ति के कार्य कुछ व्यर्थ ही लगते हैं। वे तो वैदिक बाह्य अनुष्ठानों तथा सामाजिक धार्मिक दिखावे के दूसरे खर्चीले प्रदर्शनों से अधिक आकृष्ट होते हैं। किंतु वैदिक आदेशों के अनुसार विधि यह है कि सारे पुण्य कर्मों के फल परमेश्वर को अर्पित किए जाएं। Bhagavad Gita 9.27 में भगवान यह मांग करते हैं कि मनुष्य दैनिक कार्यों में जो भी करे, यथा पूजा, यज्ञ तथा दान, उन सबका फल एकमात्र उन्हें ही अर्पित किया जाए। परमेश्वर को पुण्य कर्मों के फलों का यह अर्पण भगवान की भक्ति का एक लक्षण है जिसका स्थायी महत्व होता है, जबकि अपने लिए उन फलों का भोग केवल क्षणिक ही होता है। भगवान के निमित्त किया गया कोई भी कार्य स्थायी निधि है। You are cooking for Krishna, it is not ordinary. ये रोज भगवान के लिए आप भोजन जो बना रहे हैं वह सामान्य कार्य नहीं है। लगता जरूर है लेकिन सामान्य कार्य नहीं है। आप कहेंगे प्रभु जी हम तो भगवान के लिए नहीं बना रहे, हम तो पति और बच्चों के लिए बना रहे हैं, तो ठीक है, लेकिन भगवान को अर्पण तो है ना। यद करोषि यद अश्नासी, उसका भी असीमित लाभ है। विकास कुमार प्रभु अब हैंड रेस क्यों कर रहे हैं? भगवान की प्रसन्नता के लिए ये ऐसे ही एक्सरसाइज करने के लिए? <laughs> यहाँ पे हैंड रेज नहीं करने दिया जाता। जी हाँ, पढ़ते हैं आगे। भगवान के निमित्त किया गया कोई भी कार्य स्थायी निधि है। ये जो आरती दिखा रहे हैं, कुछ फूल अर्पण कर रहे हैं, कुछ भी भगवान के लिए कर रहे हैं, मैं भक्ति के लिए कंटेक्स्ट में बोल रहा हूँ, वो सब कुछ लाभप्रद है।
और ये भगवान की शुद्ध भक्ति तक क्रमशः उन्नति के लिए अदृश्य पुण्य के रूप में संचित होती है। मैंने थोड़ा एग्जाम्पल सीधा वाला दे दिया कि भाई भक्ति कर रहा है, सीधे दीप दान करना हो तो भगवान की भक्ति हो गया, लेकिन भगवान के लिए कुछ इनडायरेक्ट भी कर रहा है तो वह भी अदृश्य पुण्य के रूप में संचित होती है। मतलब व्यक्ति वह नहीं जानेगा कि वह भक्ति में आया क्यों, लेकिन वह आ जाता है। समझे? एग्जाम्पल प्लीज, आप जिस व्यक्ति ने प्रश्न किया है वही खुद एग्जाम्पल है, समझे? अब आप एक लंबा ऐसे लिख के देना कि आप किस पुण्य से भक्ति में आए, क्या क्या पिछले जन्म में किए थे कि आप इसमें भक्ति में आ रहे हो, भक्ति कर रहे हो, उस पर आप एक व्याख्या आख्या लिख करके दे हमको, तो आप लिख नहीं पाएंगे और समझ ही नहीं पाएंगे, कोई नहीं समझ पाएगा कि हम आए क्यों और आकर के रह भी क्यों जा रहे हैं। वो तो खैर बहुत बड़ी बात है, रह जा रहे हैं क्योंकि भगवान का पहले का कुछ पुण्य है। आप में से कुछ ऐसे भक्त होंगे जिनके मन में कभी यह नहीं आया कि भक्ति छोड़नी है, यह क्यों, यह क्यों, और बाकी लोग क्यों छोड़ दे रहे हैं? इनडायरेक्ट पुण्य। अरे भाई वो घर में, घर कहाँ है, तो कोई प्रचार कार्य के लिए जा रहा है और उसको उसने एड्रेस किसी से पूछ लिया, तो एड्रेस बताने में तो भारतीय लोग बड़े अच्छे हैं आजकल, देखा जाता है, वहाँ से लेफ्ट वहाँ से राइट, राइट गलत एड्रेस बता रहे हैं, लेकिन ऐसे बताएंगे बड़े कॉन्फिडेंस के संग। तो कदाचित वो व्यक्ति पहुँच गया, तो अब उस पुण्य को वह प्राप्त करेगा। प्रचार का कार्य के लिए भक्त लोग गए हैं और ना वो भक्ति व्यक्ति नहीं कर रहा तो उसने केवल अपना रास्ता बता दिया, तो रास्ता बता दिया तो उसका पुण्य जुड़ गया। Srila Prabhupada जी एक जगह अमेरिका में थे और वह एक दुकानदार के सामने थे और वहाँ पे वो स्टोर का मालिक नहीं था, वो दुकान वो क्या कहते हैं वो वहाँ पे नौकरी कर रहा था। तो प्रभुपाद वहाँ बोले, उसका अंदर गए, बोले क्या मैं यहाँ पे अपनी भागवतम डिस्प्ले कर सकता हूँ? तो व्यक्ति को आश्चर्य हुआ, ये क्या बोल रहे हैं, भागवतम क्या चीज़ होती है अमेरिका में भागवतम? तो बोला अच्छा थोड़ा पानी देंगे। तो उस व्यक्ति ने पानी दिया प्रभुपाद जी को। आगे जाकर वो प्रभुपाद वो लाइफ मेंबर बनता है, वो जप करने लग जाता है। तो इसे कहते हैं अज्ञात सुकृति। अब वो पानी, अब एक शुद्ध भक्त को पानी देना उसका बहुत बड़ा सुकृत बन गया। या अब एग्जाम्पल आपको दूंगा नृग महाराज का, ये तो भागवत से आता है, दशम स्कंद में आप पढ़ेंगे, नृग महाराज बहुत दानी थे, बहुत दानी थे, ठीक है। आगे जाके उनको भगवान श्री कृष्ण का साक्षात दर्शन होता है, वो छिपकली बन जाते हैं, फिर भगवान उनको उद्धार करते हैं। तो वहाँ पे वर्णन आता है कि भगवान का दर्शन हुआ क्यों। तो चक्रवर्ती पाद अन्य किसी पुराण से उदाहरण देकर के वो बोलते हैं, उदाहरण देकर के कहते हैं कि देखिए हुआ ये था कि नृग महाराज दानी थे, दान कर रहे थे। एक बार उनके राज्य में एक भक्त आए और उन्होंने कहा कि आप गीता भागवत के लिए एक मंदिर बना दीजिए। देखिए कितना सिंपल सा कार्य है, एक राजा के लिए छोटा सा मंदिर बना देना, जो भी मंदिर बना होगा कौन सी बड़ी बात है, कुछ भी नहीं है। तो उस भक्त ने आशीर्वाद दे दिया कि तुमको भगवान के दर्शन होंगे।
तो ये आप ये नहीं कह सकते कि वो सीधे भक्ति ही कर रहा था, कि भक्त को भगवान को प्रसन्न कर दिया, भगवान को अर्पित कर दिया। ये तो समझ में आ रहा है गीता भागवत भगवान के लिए, तो बस वह भी बहुत बड़ा फायदा हो गया उसका। बात है। ये अलक्षित पुण्य कर्म एक ना एक दिन परमेश्वर की कृपा से पूर्ण भक्ति के रूप में प्रतिफलित होंगे। क्या मतलब है? उसे भक्तों की संगत प्राप्त होगी और वह भक्ति में रुझान को प्राप्त करेगा। The inclination to serve Krishna will come. बहुत से लोग भक्तों से मिलते हैं, सभी लोग भगवान की भक्ति के प्रति रुझान नहीं कर पाते हैं, लेकिन उनका लाभ जरूर होता है, कुछ लाभ जरूर होता है। भक्तों को देखने मात्र से व्यक्ति का लाभ होता है। अतएव परमेश्वर के निमित्त किए गए किसी भी पुण्य कर्म की संस्तुति यहाँ पर उन लोगों के लिए भी की जाती है जो शुद्ध भक्त नहीं है। स्पष्ट समझा रहा है, जो भक्ति कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, और जो भक्ति ना भी कर पाए, जो अपने पुण्य कर्म को करने में इंक्लाइंड है, वह भी भगवान को समर्पित करते हुए चलें तो उससे आगे भक्ति में प्रगति कर पाएंगे। This is finished here. कुछ प्रश्न भक्तों के अब मैं ले लेता हूँ। फल भगवान को अर्पित कैसे करते हैं? देखिए बहुत सारे तरीके हैं। जैसे एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ म्यूचुअल फंड्स। तो म्यूचुअल फंड में क्या होता है, जो लोग पैसे लगाते हैं उन्हें कुछ नहीं पता होता, वो दे देते हैं। जिन लोग को इन्वेस्ट करना आता है उनको दे देते हैं, कुछ लोग अपना पैसा खुद लगाते हैं। मैं उसकी पैरवी नहीं कर रहा हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो उसी प्रकार से अब व्यक्ति भगवान को सीधे देना जानता हो तो बहुत अच्छी बात है, वो विग्रह है, विग्रह की सेवा में लगाए, वैष्णव की सेवा में लगाए, और नहीं तो वैष्णव को दे, वैष्णव भगवान की सेवा में लगा देंगे। तो इस तरह से लगता है। If a devotee is doing all activities of bhakti such as chanting, hearing Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam and other activities like parikrama etc., but doing prajalpa during other time cannot become akshay. That prajalpa karma, we have to bear the fruit, isn't it? कह रहा है कि व्यक्ति भक्ति कर रहा है लेकिन साथ साथ प्रजल्प कर रहा है, तो प्रजल्प भी अक्षय नहीं बन जाएगा? तो प्रजल्प को भगवान को कैसे समर्पित करेंगे? हम समझ नहीं पाए आपके प्रश्न को। तो but doing prajalpa during other time can not become Akshay. भाई देखिए, जो भक्ति कर रहा है वह अक्षय हो रहा है, और जो प्रजल्प कर रहा है वो अक्षय तो नहीं हो रहा है, नहीं वो कुछ वो टाइम वेस्ट कर रहा है। उसको सोचना चाहिए कि जब अक्षय फल मिलता है भक्ति करके तो प्रजल्प क्यों करे, नुकसान खा रहा है ना। एक बात सोचिए ना, विचार कीजिए। फिर म्यूचुअल फंड्स कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं वहाँ से खूब लाभ मिल रहा है, और कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं वहाँ मिलना ही नहीं है, तो वहाँ इन्वेस्ट करे ही क्यों? तो बेहतर होगा कि व्यक्ति स्वीकार करना शुरू कर दे कि मैं अपना इस प्रकार से समय व्यर्थ कर रहा हूँ। पता है बहुत सिंपल तरीका है, बाय अ वॉच, इससे क्या हो जाएगा। अब मैं <laughs> एक मेरे मित्र को देखा, हमारे कल्याणपुर लगातार घड़ी देखते रहते हैं।
और मैं नेट पे देखा, मतलब ऐसे कुछ होती तो बता रहे जो लोग घड़ी पहनते हैं, <laughs> ये कोई एब्सोल्यूट रूल नहीं है, लेकिन हम ऐसे जो लोग घड़ी पहनते हैं वो टाइम के कॉन्शियस हो जाते हैं। ये मैं अनुभव कुछ कर रहा हूँ कि हाँ भाई घड़ी मार इतना टाइम हो गया, तो टाइम के व्यक्ति सजग हो जाए कि मेरा टाइम वेस्ट मैं नहीं करूँगा। भाई ये कोई ऐसा नहीं कि ये कोई ब्लैंकेट रूल है कि जो लोग घड़ी पहनते हैं अपना समय नहीं खराब करते, लेकिन एक सहायता हो जाती है कि व्यक्ति कॉन्शियस रहता है कि मेरा समय व्यर्थ जा रहा है। और <laughs> ये तो खैर एक सिंपल सी बात थी मतलब, लेकिन बात है भगवान की भक्ति में कितना लाभ है वह srimad bhagavatam के श्रवण के द्वारा व्यक्ति समझता है तो स्वाभाविक रूप से ऐसे कर्मों के प्रति नहीं वह रुचि रखता जहाँ पे उसका टाइम बर्बाद हो। मैं प्रैक्टिकल देख रहा हूँ कि प्रजल्प is very boring, मतलब कुछ मिलता भी तो नहीं है उसे, मटीरियली भी कोई फायदा नहीं हो रहा है, तो क्या फालतू की बात करना। And it is in at least in my present life it is helping a lot कि मुझे प्रजल्प का मौका मिलता ही नहीं है, almost negligible. I will not, अहंकार में नहीं कह रहा हूँ, लेकिन इतना टाइम नहीं रहता है। इसीलिए मैं किसी से ऐसे ही फ़ोन नहीं करता और ना ही मुझसे कोई ऐसे ही फ़ोन करता है। I don't like that. प्रभु जी कैसे हैं? अच्छा जैसा भी हूँ आप क्या कर लोगे? <laughs> मैं सोचता हूँ मैं जैसा भी हूँ आप क्या सहायता कर लोगे? <laughs> So I don't like this conversations. और प्रभु जी कैसे हैं? It's absolute like kind of zero हो गया, वो प्रश्न उठता ही नहीं है कि आप कैसे हैं। If you have a question you ask properly, you have something, otherwise no point. What is prajalpa? Prajalpa मतलब वैसी वार्ता जिसका ना आपको आध्यात्मिक लाभ हो ना भौतिक लाभ हो। क्या जिनका पुण्य नहीं होगा तो क्या उसको भक्ति नहीं मिल सकती? पुण्य बिना तो श्रवण इच्छा न उत्पद्यते इति अर्थ। पुण्य के बिना व्यक्ति को भक्ति में कथा सुनने की रुचि नहीं होगी, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। भक्त लोग पुण्य देने में तुले रहते हैं, प्रसाद बांटते हैं, भगवान की कथा सुनाते हैं, हरिनाम संकीर्तन कराते हैं, तो लोगों को पुण्य देने में लगे रहते हैं। ना पुण्य हो तो पुण्य देते रहते हैं। समटाइम्स एनर्जी लेवल्स डाउन रहते हैं, तब भक्ति करना कठिन हो जाता है। For me how to get rid of this? Simply sleep. जब मैं थक जाता हूँ तो सो जाता हूँ। बिल्कुल आपने नब्ज पे हाथ रखा है। जब मेरे को नींद आएगी तो अपन bhajan नहीं करेगा, मुझे पता है, इसलिए अपन सो जाता है। <laughs> उसके बाद फिर एनर्जी लेकर के फिर जब करते हैं। और यही प्रभुपाद जी कहते हैं, चैंट और डांस, टीट प्रसाद, जब थक जाओ तो फिर रेस्ट करो, उसके बाद फिर यही काम करो। जब थक जाए तो <laughs> जब भूख लगे तो खाना खाओ, डर लगे तो गाना खाओ। <laughs> सुना है ना आपने, जब बहुत ही जगह से डर लगे तो Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो हम लोग रोबोट तो है नहीं भाई, थक ही जाएंगे, थक जाएंगे तो रेस्ट कीजिए, इसमें कौन सी बड़ी बात है। लेकिन आपने बात बहुत अच्छी कही, अगर नींद आती है तो बुद्धि को थकान महसूस होती है, फिर वो कुछ फालतू काम करेगी, तो इसलिए बेहतर है कि उस समय सो जाइए, तो कम से कम गलत काम तो नहीं करेंगे। What is nothing is better than the wrong thing, है ना। So we'll stop here. Shrimad Bhagavatam की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।